techy pawan academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएँ।
Welcome students, मेरे चैनल techy pawan academy में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं निवेश का अर्थ क्या होता है और निवेश के घटक कौन-कौन से होते हैं। इसमें हम देखेंगे स्थायी निवेश क्या होता है और माल सूची निवेश क्या होता है। इसी वीडियो में हम नियोजित निवेश और अनियोजित माल सूची के बारे में भी देखेंगे कि नियोजित माल सूची क्या होती है और अनियोजित माल सूची क्या होती है। और साथ में अंत में हम सकल निवेश और शुद्ध निवेश की भी चर्चा करेंगे। कहने का मतलब निवेश का कंप्लीट टॉपिक इसमें आ जाएगा। तो आप जल्दी से मेरे चैनल को Subscribe कर लें और आइए इस टॉपिक को देखते हैं।
स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है निवेश का अर्थ एवं निवेश के घटक। आइए देखते हैं इस नई संपूर्ण समष्टि अर्थशास्त्र की सीरीज को। सबसे पहले निवेश का अर्थ देखते हैं। इसके माध्यम से एक वर्ष में उपभोग पर उत्पादन का आधिक्य ही निवेश कहलाता है। कहने का मतलब कि जितना अर्थव्यवस्था में उत्पादन होता है, मान लीजिए अर्थव्यवस्था में उत्पादन हुआ 150 और उपभोग हो रहा है मान लीजिए 100, तो इसका मतलब 50 यूनिट्स बची। तो ये जो 50 यूनिट्स है इसे क्या किया जाएगा, अगली जो उत्पादन प्रक्रिया है उसके लिए इसको रख लिया जाता है। तो यही क्या है, इन्वेस्टमेंट। उत्पादन का कार्य उत्पादक करता है और उपभोग का कार्य उपभोक्ताओं के द्वारा किया जाता है। तो जितना अर्थव्यवस्था में उत्पादन होता है, जब उससे कम उपभोग हो और जो मात्रा शेष रह जाती है, जैसे यहाँ 50 यूनिट बच गई, तो उसे क्या किया जाता है, अगली उत्पादन प्रक्रिया में शामिल कर लिया जाता है और उसी को हम निवेश कह देते हैं। सामान्यतया देश के संपूर्ण उत्पादन का पूर्ण उपभोग नहीं किया जाता है, बल्कि उत्पादन के एक भाग को और अधिक उत्पादन के लिए उत्पादन क्रियाओं में डाल दिया जाता है या उत्पादन प्रक्रिया में शामिल कर लिया जाता है। इसी को हम निवेश कहते हैं। फिर आगे देखिए, पूंजी स्टॉक में होने वाले परिवर्तन को ही निवेश या पूंजी निर्माण कहते हैं। कहने का मतलब जो डेल्टा के है वही आई होता है। यहाँ के का मतलब है कैपिटल पूंजी और डेल्टा का मतलब है चेंज। तो सिंपल सी भाषा में अगर इसका अर्थ क्या बना कि पूंजी में होने वाला परिवर्तन ही क्या है, निवेश, और निवेश को ही पूंजी निर्माण भी कहते हैं। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं।
निवेश को कई नामों से जाना जाता है। निवेश को सकल निवेश, पूंजी निर्माण, सकल पूंजी निर्माण, सकल घरेलू पूंजी निर्माण, सकल घरेलू निवेश और पूंजी में होने वाला परिवर्तन बराबर आई बराबर डेल्टा के आदि नामों से जाना जाता है। इसका मतलब जब आप निवेश पढ़ें समष्टि अर्थशास्त्र में तो ये इतने नाम हो सकते हैं निवेश के, तो आप उसमें कंफ्यूज ना हो। अब हम आते हैं निवेश के घटक कौन-कौन से हैं उसे देखते हैं। सबसे पहले सकल घरेलू स्थायी निवेश। सकल घरेलू स्थायी निवेश क्या होता है? स्थिर निवेश से तात्पर्य, इसे स्थिर निवेश भी कहते हैं। सकल घरेलू स्थायी निवेश को स्थायी निवेश या स्थिर निवेश भी कहते हैं। तो स्थिर निवेश से तात्पर्य एक लेखा वर्ष के दौरान उत्पादकों की स्थिर परिसंपत्तियों जैसे प्लांट, मशीनरी आदि में वृद्धि होना है। कहने का मतलब जो उत्पादकों के पास स्थिर परिसंपत्तियां होती हैं उसी को हम क्या कहते हैं? सकल घरेलू स्थायी निवेश। जितने प्लांट और मशीनरी में पैसा लगाया जाता है, स्थिर परिसंपत्ति में जितना पैसा लगाया जाता है उसे ही सकल घरेलू स्थायी निवेश कहते हैं। अब देखते हैं इसमें कौन-कौन से तत्व शामिल होते हैं। पहला है इसमें तत्व निजी क्षेत्र द्वारा किया गया व्यावसायिक स्थायी निवेश, अर्थात जो प्राइवेट सेक्टर है वो कितना इन्वेस्टमेंट कर रहा है स्थायी के रूप में, प्लांट और मशीनरी कितनी लगा रहा है, उस पर कितना खर्चा कर रहा है, उसे हम इसमें शामिल करते हैं। दूसरा तत्व है परिवारों द्वारा रिहायशी मकानों के निर्माण पर कितना इन्वेस्टमेंट किया गया है, कितना पैसा खर्च किया गया है, तो उसे भी हम इसी का अंग मानते हैं निवेश का, स्थायी निवेश का। फिर है सी, सरकार द्वारा किया गया सार्वजनिक स्थायी निवेश जैसे बांध बनाना, पुल बनाना, सड़क बनाना, नहर बनाना आदि पर जो पैसा खर्च किया जाता है उसे इसी के अंतर्गत माना जाता है। तो स्थायी निवेश के ये तीन पॉइंट्स हो गए, इन तीनों पॉइंट्स को मिलाकर स्थायी निवेश बनता है। आगे बढ़े, आप देख सकते हैं ये प्लांट और मशीनरी है जिस पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है प्राइवेट सेक्टर के द्वारा, ये गवर्नमेंट के द्वारा पुलों के निर्माण पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है, बांधों के निर्माण पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है और ये परिवारों द्वारा रिहायशी मकानों के निर्माण पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है। तो ये सब स्थायी निवेश के अंग माने जाएंगे।
अब हम आते हैं माल सूची निवेश, ये क्या होता है देखते हैं। इसे इन्वेंट्री निवेश स्टॉक में शुद्ध परिवर्तन के नाम से भी जाना जाता है। माल सूची निवेश से तात्पर्य वस्तुओं एवं सामग्रियों के स्टॉक के उस भाग से होता है जो उत्पादन प्रक्रिया के सतत संचालन के लिए रखा जाता है। कहने का मतलब कि हमेशा अर्थव्यवस्था में उत्पादन का कार्य जारी रहता है। अर्थव्यवस्था में कभी भी उत्पादन का कार्य बंद नहीं होता है और इस उत्पादन की प्रक्रिया में हमेशा कच्चे माल और कई प्रकार के माल की आवश्यकता होती है। तो उसके सतत संचालन के लिए, उस कार्य संपादन के लिए किसकी आवश्यकता होती है? माल सूची की। तो उसमें जो पैसा खर्च किया जाता है उसे ही हम माल सूची निवेश कहते हैं। इसका सूत्र होता है माल सूची निवेश को ही स्टॉक में परिवर्तन के नाम से भी जाना जाता है। इसका सूत्र क्या होता है? स्टॉक में परिवर्तन बराबर लेखा वर्ष के अंत में माल सूची स्टॉक। ये लेखा वर्ष क्या होता है? अकाउंटिंग ईयर होता है, ठीक है, जिसमें गणना होती है राष्ट्रीय आय की। तो लेखा वर्ष के अंत में कितना माल सूची स्टॉक पड़ा था माइनस लेखा वर्ष के प्रारंभ में कितना माल सूची स्टॉक था। जैसे मान लीजिए कि वर्ष 2000 वर्ष 2020 के प्रारंभ में कितना स्टॉक है, मान लीजिए 100 है, ठीक है, और अंत में है मान लीजिए 150 केजी, ठीक, ये दो अलग अलग है, तो अंतर कितना का हुआ इसमें 50 केजी का, ठीक है। तो यही हमारा क्या होता है, स्टॉक में परिवर्तन। अब हम आगे बढ़े, अब देखते हैं माल सूची निवेश के अंतर्गत कौन-कौन से तत्व आते हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप स्टॉक जानना चाहते हैं, स्टॉक क्या होता है, और आप जानना चाहते हैं परिसंपत्तियां क्या होती हैं, तो उसके लिए आप मेरे दूसरे वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने इन पे डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है कि ये क्या होते हैं। अभी हम बात कर रहे हैं माल सूची निवेश के तत्व। इसमें पहला तत्व आता है निर्मित वस्तुओं के स्टॉक में परिवर्तन। जितनी भी वस्तुओं का निर्माण हो गया है लेकिन जो अभी बिकी नहीं है उसे हम माल सूची निवेश में शामिल करते हैं, ठीक है। कोई चीज बनकर तैयार है और वो बिकी नहीं है तो उसे हम माल सूची निवेश का अंग मानते हैं। दूसरा, अर्धनिर्मित वस्तुओं के स्टॉक में परिवर्तन। अर्धनिर्मित वस्तुएं क्या होती हैं? वे वस्तुएं जो अभी उत्पादन प्रक्रिया में काम आ रही है और अंतिम रूप से तैयार होने की प्रक्रिया में, अर्थात अर्धनिर्मित मतलब आधी तैयार है और आधा काम उसका लगभग बाकी है, तो ऐसी वस्तुओं के स्टॉक को हम अर्धनिर्मित वस्तुओं का स्टॉक कहते हैं। तो इसमें जो परिवर्तन होगा उसे भी हम माल सूची निवेश को अंतर्गत देखते हैं। फिर तीसरा सी, कच्चे माल के स्टॉक में जो परिवर्तन होता है उसे भी माल सूची निवेश का अंग माना जाता है। और ये कच्चा माल में जो परिवर्तन है वो अभी उत्पादन प्रक्रिया में काम आने के लिए प्रयुक्त होना बाकी है। तो तीनों में अंतर समझ में आया? कच्चे माल में जो स्टॉक में परिवर्तन होता है वो कच्चा माल तो अभी काम आना बाकी है उत्पादन प्रक्रिया में, जबकि अनिर्मित माल उत्पादन प्रक्रिया में अभी काम आ रहा है और निर्मित माल उत्पादन प्रक्रिया में काम आ चुका है लेकिन अभी बिकना बाकी है। इसलिए इन तीनों में जो परिवर्तन होगा उसे हम माल सूची निवेश का अंग मानते हैं। आगे बढ़ते हैं। आप देख सकते हैं ये कच्चा माल है, ये निर्मित माल है और ये अनिर्मित माल है। कच्चे माल के रूप में ये लकड़ी पड़ी है जिसका यूज उत्पादन प्रक्रिया में होना है, जबकि अनिर्मित माल के रूप में आप देख सकते हैं ये टेबल बनके तैयार है लेकिन इस पे पॉलिशिंग होना बाकी है और कई प्रकार के काम बाकी है। फिर ये सारे के सारे ये निर्मित माल है। निर्मित माल के रूप में ये जो लकड़ी है, टेबल है, पूरी तैयार तैयार हो चुकी है, कलर वगैरह हो चुका है इसमें, तो इसे हम निर्मित वस्तु कहेंगे। ऐसे ही ये बैग है, ये भी निर्मित वस्तु है और ये जो टी शर्ट है ये भी निर्मित वस्तु है, लेकिन ये अभी उत्पादन प्रक्रिया में बिके नहीं है, इसलिए हम इसे इन्वेंट्री इसमें शामिल करते हैं, हम इसे निवेश का अंग मानते हैं, माल सूची का अंग मानते हैं। ठीक, अब हम आगे बढ़ते हैं। नियोजित माल सूची एवं अनियोजित माल सूची स्टॉक, इन दोनों को भी समझ लेते हैं हम। वह माल सूची स्टॉक जो भावी मांग को पूरा करने हेतु जिसके लिए पहले से उत्पादक ने योजना बनाई है उसे हम नियोजित माल सूची कहते हैं। अर्थात नियोजित मतलब जिसका पहले ही योजना बना ली जाए उसे हम नियोजित कहते हैं अर्थशास्त्र में। अर्थशास्त्र में कोई भी चीज हो नियोजित जब भी आ जाए इसका मतलब है उसकी पहले ही योजना बना ली गई है। तो नियोजित माल सूची का मतलब है ऐसी माल सूची जिसकी उत्पादक ने पहले ही योजना बना ली है उसे हम नियोजित माल सूची कहते हैं। और क्यों बना ली है? क्योंकि भावी मांग को पूरा करने हेतु उत्पादक जानता है भविष्य में उसके उत्पादन की मांग हो, होगी, उसके लिए उसकी पूर्ति के लिए उसने क्या किया है, पहले ही माल सूची स्टॉक रख लिया है। ठीक, जबकि वस्तुओं की बिक्री में अप्रत्याशित गिरावट आने की वजह से जो माल स्टॉक में रह जाएगा उसे अनियोजित माल सूची कहते हैं। ये तो है जानबूझकर नियोजित करके कि मुझे इतना स्टॉक रखना है ताकि अगर भविष्य में डिमांड आ जाए तो मैं ये सामान लोगों तक पहुंचा सकूं, ये नियोजित माल सूची हो गई। जबकि अनियोजित माल सूची में क्या हो रहा है कि उसने उत्पादन किया था लेकिन वो उत्पादन बिका नहीं है, किसी कारण से अप्रत्याशित गिरावट आ गई उसकी वस्तु की बिक्री में और उसका माल क्या रह गया, बिना बिका रह गया है और वो अब अनियोजित माल सूची में शामिल हो गया है क्योंकि उसकी योजना उसने, उत्पादक ने नहीं बनाई थी, फिर भी उसके पास ये माल इकट्ठा रह गया है, स्टॉक में रह गया है, इसलिए इसे अनियोजित माल सूची कहते हैं। तो दोनों में अंतर क्या हुआ? नियोजित माल सूची जिसकी पहले से उत्पादक ने योजना बनाकर स्टॉक किया हो, और अनियोजित माल सूची जिसकी पहले से उत्पादक ने कोई योजना नहीं बनाई लेकिन बिक्री नहीं होने के कारण उसका माल बिना बिका रह गया, जिसके कारण उसे अनियोजित माल सूची का सामना करना पड़ रहा है। आप देखते हैं सकल निवेश। सकल निवेश क्या होता है? सकल निवेश का सूत्र होता है शुद्ध निवेश प्लस मूल्यह्रास। शुद्ध निवेश में मूल्यह्रास जोड़ देते हैं तो सकल निवेश आ जाता है। सकल निवेश का एक और सूत्र है, सकल निवेश बराबर शुद्ध घरेलू स्थायी निवेश प्लस मूल्यह्रास प्लस माल सूची निवेश। ध्यान दें, सकल निवेश को ही हमने आई के रूप में जाना है और आई निकालने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? सकल स्थायी निवेश चाहिए होता है। लेकिन यहाँ सकल स्थायी निवेश की जगह क्या लिखा हुआ है? शुद्ध घरेलू स्थायी निवेश। तो इस शुद्ध को सकल बनाने के लिए हमने इसमें क्या जोड़ दिया है, यहाँ देखिए मूल्यह्रास। कोई भी चीज, ध्यान दें, मैं आपको एक बहुत बड़ा सूत्र बता रहा हूं मैक्रो Economics का कि सकल बराबर होता है हमेशा, कोई भी सकल हो वो शुद्ध प्लस मूल्यह्रास होता है। ये शॉर्टकट आपके लिए। कोई भी सकल राशि निकालनी हो मैक्रो इकोनॉमिक में तो शुद्ध में मूल्यह्रास जोड़ दें तो आपके पास सकल राशि आ जाएगी। तो यहाँ हमने यही किया है कि सकल निवेश निकालने के लिए जो शुद्ध सकल निवेश के दो अंग होते हैं, स्थायी निवेश और माल सूची निवेश। लेकिन ये स्थायी निवेश सकल ना होकर कैसा था? शुद्ध। जबकि हम, हमारी धारणा कौन सी चल रही है? सकल की। तो इधर शुद्ध है और इधर सकल है, तो इस शुद्ध को भी हम क्या बना लेंगे? सकल। तो कैसे बनाया? शुद्ध घरेलू स्थायी निवेश में हमने मूल्यह्रास जोड़ दिया, तो ये अब क्या बन गया? सकल घरेलू स्थायी निवेश। ध्यान देना, अब ये क्या बन गया? सकल घरेलू स्थायी निवेश। और जैसे ही इसमें ये जोड़ा हमने, क्या जोड़ा? माल सूची निवेश, तो ये बन जाएगा सकल निवेश। माल सूची निवेश को ही हम स्टॉक में परिवर्तन के नाम से भी जानते हैं। फिर आगे है सकल निवेश आई बराबर होता है सकल घरेलू स्थायी निवेश प्लस माल सूची निवेश, जो कि मैं पहले ही आपको बता चुका हूं। सकल निवेश के दो ही अंग होते हैं, सकल घरेलू स्थायी निवेश प्लस माल सूची निवेश, और माल सूची निवेश को हम स्टॉक में परिवर्तन के नाम से भी जानते हैं।
उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको आज का कंटेंट अच्छा लगा होगा, आज का टॉपिक अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आया होगा कि सकल निवेश और शुद्ध घरेलू स्थायी निवेश, सकल घरेलू स्थायी निवेश, ये सब अलग अलग चीजें होती हैं और हमें इसको देखना होता है। इसके अलावा हमने आज ये भी देख लिया कि नियोजित माल सूची और अनियोजित माल सूची में क्या अंतर होता है। तो इस प्रकार से हमने निवेश का अर्थ, निवेश के घटक और उसके तत्व देख लिए हैं सभी प्रकार के। आपको अगर कंटेंट अच्छा लगा हो तो जल्दी से मुझे Subscribe कर लीजिए, क्योंकि ये हमारी नई समष्टि अर्थशास्त्र की सीरीज चल रही है जिसमें आपको समष्टि अर्थशास्त्र से संबंधित सभी कंटेंट बहुत बढ़िया किस्म के देखने को मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।